प्यारे विद्यार्थियों, आज हम देख रहे हैं चायावाद और उनकी प्रमूप रचनाकार हैं, उनके बारे में। तो आचारे रामसुंदर शुक्ल जीन ने उनी सो अठारा से चायावाद को प्रारम माना हैं। इच्छायावाद का जो एक ट्रेंड था उसके उपर चलना शुरू कर दिया था दूसरी बात यहां पर यह है कि यह एक नवीन मोड आया था क्योंकि पल्लव जैसे रचना है 1920 के आसपास में आ गई थी जो ही की जो कली है यह जो रचना है 1916 में आ गई थी यह प्रश्ण अनुबुति की तिव्रता थी सबसे बड़ी विश्यस्ता है अनुबुति की तिव्रता फिलिंग्स को समझना और वो भी तिव्रता के साथ शुक्ष्मिता के साथ बारी के से समझना शुक्ष्मिता के साथ यह चीज़े चायावाद की घोतक थी किसकी थी चायावाद की घो जिनोंने बहुत सारी कहानिया लिख करके साहित्ती जगत को एक बड़ा युगदान प्रदान किया है तो अब आगे हम बढ़ते हैं कि अभी वेंजना शिल्प के उतकर्ष के दरष्टी से काविश रिस्थ है और ये चायावाद की अंदरगत ऐसा हुआ और अगली बात है कि यहाँ पर राश्ट्रिय और सांसकर्तिक मुल्य भी तयार हुए कहां पर चायावाद में क्यों तो बताते हैं राश्ट्रिय और सांसकर प्रतिक मुल्य हैं उसकी भी शुरुवात च्छायावाद में हुई अब कैसे हुई उसको देखने कोशिश करते हैं क्योंकि उस समय माखनलाल चतुरवेदी शियारामचरणगुप्त बालकृष्ण नवीन जैसे जो साहित्यकार थे वो च्छायावाद के समय में अपनी लेखनी को धार दे रहे थे अपनी लेखनी से ऐसे शब्द उगेल रहे थे कि यहां का जो आदमी था यहां का जो जनमानस था वो उतके पटल पर इनकी कविताएं दस्तक दे रही थी अगली बात यह है कि माखलाल चतुरवेदी साब ने प्रभा परताप और कर्म विज्य से जो पत्रिकाय थे उनका संपधन किया और माखलाल चतुर वेदी जी को एक भारती आत्मा कहा जाता है क्या कहा जाता है एक भारती आत्मा इतना बड़ा उपनाम है भारती आत्मा कहा जाता है इनको माखलाल चतुर वेदी जी को ठीक है दूसरी बात इनका जो कभीता संग्रह है वो है हीम किरिटनी ये इनका कविता संग रहे हैं इस बात को आप ध्यान देना ओके साथ ठीक है और उसी समय सिया राम शरण जो गुप्त हुए उन्होंने विशाद आद्रा पाथे पाथे बोलते हैं पत का जो भोजन होता उसको पाथे बोला देता है पाथे जमक रचनाय लिखी और बाल कृष्ण शर्मा जो नवीर हुए उन्होंने लिखा अप अलक रश्मी रेखा रश्मी रती नहीं रश्मी रेखा रश्मी रती तो फिर अलब है वो तो रामदारी सिंग दिन कर हो जाएंगे रश्मी रेखा इन्होंने लिखी इन्होंने क्वासी लिखी इन्होंने लिखा हम विश्पाई जनम के बाल कृष्ण शर्मा नवीर बहुत उंदा जो रश्मा हैं उन्होंने लिखी अपने पैन से अपनी कलम से निकाल लगर के पाठक बरग तक इन्होंने पहुंचाया, दस्तक दी, लेकर के आए, और ये जो सवच दाता, प्रेम और मस्ती के रूप में जो कभी जाने गए, वो छायावाद के अंदकत हुए, और उस समें, और भी जो अन्य प्रमुख इस्तंबत है, जिसमें नाम आता है, जैशेंकर पर प्रसाद, सुमित्रा पंत, सुमित्रा नंदन पंत, सुरीकांत त्रिपाठी निराला और महदेवी वर्मा, ये चार इस्तंब है, महदेवी वर्मा, सुरीकांत त्रिपाठी निराला, जैशेंकर प्रसाद, और एक नाम है, सुमित्रा नंदन पंत, ये तो होगे चार इस्तं किसके है जयावाद के इस्तम का मतलब खूटा नहीं बता गया अब रहे है ठबलिया ठबलिया जया और उसमें से ये ये होगी तिकड़ी और ये एक मात्र महिला थी इस्तम्भाग के अंदर कर ठीक है साथ आगे बढ़ते हैं जयाशंकर प्रसाद जी का जन्म सर्व विद्धित हैं कि 1890 में हुआ और 1937 में इनकी म्रत्य हो गए किनकी जयाशंकर प्रसाद ये सब को पता है ठीक है साथ ध्यान रखना इनकी जो रचना हैं वो हैं जो एक्जाम में आई हुई है अयुद्या का उद्दा कानन कुसम 1913 कानन क कानन का मतलब जंगल कुसम इनी फूल जंगल का फूल 1913 में इनकी रचना आई आसु 1924 ये मेरा जो प्रश्ण था जो गत्र अन्याट हुआ उसके अंदर दाया था आसु जहरना महाराना का मैत्व ये इनकी रचना है थी और त्रिपाटी साब का जो टाइम पिरेड हैं वो 1897 से 1962 है 62 और बंगाल में इनका जन्म हुआ और मैदेनीपूर में कहां पर हुआ मैदेनीपूर मैदेनी मैदेनीपूर वहां पर इनका जन्म हुआ था और निराला साब ने लिखा जुही की कली 1916 अनामिका 1923 परीमल 1930 गीती का तुलसी दास इस प्रकार की और एक लंबी कव जब रामायन वाला पिरिड चल रहा हो वो चीज़े आपको देखने को मिलेगी पंथ साब ने लिखा समय है उनका 1927 और इनकी पहली कविता है यह गिर्जे का घंटा यह इनकी पहली कविता है कि इनके पंथ साब की शुमित्रा नंदन पंजी की पहली रचना है और पिर इन ने लिखा उच्वास गंती उन्नी सुबीस वीना पल्लाव गुंजन इस प्रकाल की रचना इनों ने लिखिए ठीक है फिर लिखा महादेवी वरमाजी ने उनका समय है 1907 से 1907 सी इनका जो समय पिरेड था और उनमें इनों ने लिखा निहार 1930 रश्मी 1932 निर्जा 1935 सांधिगीत 1934 इन चारों रचनाओ का जो संकलन है उसको यामा का आ गया यामा का आ गया और उस यामा पर इनको पुरुषकार भी मिला पारित तोषक भी मिला तो ये थे च्छायावाद की प्रमुख रचनाकार च्छायावाद की कुछ प्रमुख बात में और इसके बारे में हमने पड़ा वीडियो किस प्रकार से लगा कमेंट बॉक्स में जरूर राय दीजिएगा फिलाल मैं भरत को रणा लेता हूं विदा शुक्रिया शबा खेर